किसान दोस्तों नमस्कार, आप सभी का एक नई वीडियो में स्वागत है। आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। जो किसान दोस्त हमारे सोयाबीन की खेती करते हैं और उसमें नई नई वैरायटियों की खोज करते रहते हैं और साथ में ऐसी वैरायटियाँ उनको चाहिए जो अच्छा उत्पादन भी देती हों, उसमें रोग बीमारी भी कम लगती हो। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो हमारा सोयाबीन का क्षेत्र है, विशेष तौर से जो हमारा इसको सोयाबीन के उत्पादन के आधार पर सोया क्षेत्र कहा जाता है, जिसमें एमपी, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, पूर्वी उत्तर प्रदेश का क्षेत्र आता है। साथ में उत्तर प्रदेश का क्षेत्र आता है। विशेष तौर से उन क्षेत्रों के लिए कौन सी अच्छी प्रजातियां हैं जिनका हम चुनाव कर सकते हैं, जिसमें 90 से पंचानबे दिन वाली कौन-कौन सी वैरायटियां हैं, साथ में पंचानबे से 100 दिन में कौन सी सबसे सुपर वैरायटियां हैं और इसी के साथ में 100 से 110 दिन में कौन सी ऐसी वैरायटियां हैं जिनका हम उपयोग करके अपने खेतों में अच्छा से अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इन्हीं पर जानकारी प्रदान की गई है। वीडियो को प्रारंभ से अंत तक देखिए तथा साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर रखिए, जिससे जो भी वीडियो इस चैनल पर डाली जाए उसकी सूचना आपको सबसे पहले प्राप्त होती रहे। साथ में एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए। तो सबसे पहले हम एक 100 दिन की वैरायटी है जो काफ़ी अच्छा उत्पादन पिछले बार दिया है और बहुत ही लेटेस्ट वैरायटी है। काफ़ी पौधे की लंबाई भी काफ़ी अच्छी है, जिससे हार्वेस्टिंग भी आसानी से की जा सकती है। फुटाव भी बहुत शानदार है और साथ में जड़ों से काफ़ी मजबूत होती है। यील्ड बहुत अच्छी आती है, कोई भी बीमारी नहीं लगती है। बस एक ही समस्या इसमें सब, सबसे बड़ी आती है कि हमको सिंचाई की व्यवस्था या तो होनी चाहिए या हमारे खेत ऐसे होने चाहिए जो 100 दिनों तक उसमें नमी हमारी बरकरार रहने वाली ऐसी व्यवस्था एवं जल भराव की समस्या ना हो। यदि ऐसी हमारी खेत की दशा है तो हम जे एस 2172 का चुनाव कर सकते हैं, जो सबसे अच्छी सबसे बेस्ट वैरायटी है। उत्पादन की बात की जाए तो 15 से 16 कुंटल प्रति एकड़ हमको उत्पादन भी दे देती है और रोग बीमारी तो किसी प्रकार की इसको छूती नहीं है। तो इस वैरायटी का प्रयोग अब हम बिना हिचक के, बिना किसी सोच समझ के, आंख मूंद करके कर सकते हैं। यदि अगले सेगमेंट की बात करें जिसमें हम 90 से पंचानबे दिन की वैरायटी का चुनाव करना चाहते हैं तो सबसे अच्छी हमारी जो इस समय चल रही है और काफ़ी समय से किसान इस पर भरोसा जताए हुए हैं वो है ब्लैक बोल्ड, जिसका चुनाव हम कर सकते हैं और अच्छा से अच्छा उत्पादन हम प्राप्त कर सकते हैं। और इसी के साथ में जो 90 से पंचानबे दिन की वैरायटियां हैं उनका चयन करना चाहते हैं तो एन आर सी की 150 का चयन कर सकते हैं या एक सौ बावन का, एक सौ सत्तावन, ये वैरायटियां हैं जो अच्छी हैं और इनसे भी अच्छा उत्पादन मिल जाता है, तो इन वैरायटियों का चयन हम कर सकते हैं।
और इसी के साथ में एक और वैरायटी जे एस बाईस सोलह का भी हम प्रयोग कर सकते हैं। फलियां रोएदार होती हैं, फूल सफ़ेद होता है, नब्बे दिन की वैरायटी है, तो इसका भी चयन हम कर सकते हैं। और सौ दिन के सेगमेंट में एक और अच्छी वैरायटी है आर बी एस बीस चौबीस, जिसका भी हम प्रयोग कर सकते हैं। दाना बारीक थोड़ा होता है, फूल सफ़ेद होते हैं, फलियां चिकनी होती हैं। उत्पादन हमको ये देकर किसी न किसी हालत में देकर ही जाती है। अगर कि हमारे उत्पादन अन्य अगर हमने वैरायटियां लगाई हैं, उत्पादन हमको नहीं मिला, तो इसका चयन हम भी कर सकते हैं। तो ये जो भी सौ दिन के सेगमेंट की ये भी बहुत अच्छी वैरायटी है, जिस पर हमारे किसान दोस्त काफ़ी भरोसा भी करते हैं। जो किसान दोस्त हमारे 100 से 110 दिन की वैरायटी का चयन करना चाहते हैं, अर्थात वो उत्पादन बहुत ही ज़्यादा लेना चाहते हैं, बहुत अच्छा उत्पादन लेना चाहते हैं, अगर उनके यहाँ सिंचाई की व्यवस्था है और जल भराव वाली समस्या नहीं है, साथ में ज़मीन जल धारण करने वाली है, तो इस वैरायटियों का चयन कर सकते हैं और उत्पादन बहुत अच्छा ले सकते हैं। उसमें है आर बी एस एम की ग्यारह पैंतीस का चुनाव कर सकते हैं, जो काफ़ी हद तक हमको बहुत अच्छा उत्पादन दे देती है। और दूसरी आर बी एस की ग्यारह जीरो चार का प्रयोग कर सकते हैं, जो भी अच्छा उत्पादन देने वाली वैरायटियां हैं। तो ये ऐसी वैरायटियां हैं जिनका उत्पादन हर हाल में हमको कुछ न कुछ तो अवश्य दे के जाएंगी, तो इन वैरायटियों का चयन कर सकते हैं, क्योंकि इस बार मानसून सामान्य रहने वाला है, अच्छा रहने वाला है। ऐसी भविष्यवाणियाँ मौसम विज्ञान द्वारा की जा रही हैं, तो हम इन वैरायटियों का चयन कर सकते हैं और अच्छा से अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। तो ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी तो अन्य किसान दोस्तों के साथ भी शेयर करें। ऐसी खेती किसानी संबंधित वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार और एक लाइक करना ना भूलें।